साथियों, आज की वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे सैमसन एगोनिस्ट, जो कि जॉन मिल्टन के द्वारा लिखा गया है। इस वीडियो में हम इनके की फैक्ट्स, इंपॉर्टेंट कैरेक्टर और समरी इन हिंदी को डिस्कस करेंगे। तो चलो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले की फैक्ट्स। अगर हम की फैक्ट्स की बात करते हैं तो इसमें इंपॉर्टेंट की फैक्ट ये है कि सैमसन एगोनिस्ट जो है वो मिल्टन का एक ट्रेजिक क्लोसेट ड्रामा है। पहली चीज़ आपको ध्यान बनाए रखना है। दूसरी चीज़, पैराडाइज रिगेंट के साथ में इसको पब्लिश करवाया गया था 1671 में। किसको? सैमसन एगोनिस्ट को, जिसमें सैमसन ही क्या है, हीरो है। ठीक है। दूसरी चीज़ आपको इसमें याद बनाए रखना है कि इसमें जॉन मिल्टन जी ने ऑब्जेक्टिव कोरिलेटिव का यूज किया है। और तीसरी चीज़ आपको इसमें जो classical unities time place action है उसका भी यूज किया है। ये जो सैमसन एगोनिस्ट है वो ब्लैंक वर्स में लिखा गया है और ये एक ऑटोबायोग्राफिकल इन नेचर है। ठीक है। He makes a good use of chorus. Samson is the son of Manoah. Manoah is a poor man of, यहाँ पे फिलिस्तीन नहीं होगा, इजराइल होगा। ठीक है। तो ये सब चीज़ें आपको ध्यान बनाए रखना है। ठीक है। अब हम इसके कैरेक्टर्स की बात कर लेते हैं। तो इसमें सबसे पहला कैरेक्टर सैमसन एगोनिस्ट है और यही इसका प्रोटोगोनिस्ट है, यानी कि हीरो है इस प्ले का। ठीक है। ट्रेजिक हीरो आप इसको कह सकते हो। Samson Agonist is the central character of the play. Samson got such a boon, Samson को एक ऐसा वरदान प्राप्त होता है कि that no one can kill him, उसको कोई नहीं मार सकता until his hair is cut, जब तक उसके बालों को कट नहीं कर दिया जाता, क्योंकि सैमसन एगोनिस्ट के बालों में ही क्या है, पावर है, स्ट्रेंथ है, शक्ति है। दूसरा कैरेक्टर मनुआ दिखाया जाता है। मनुआ जो होता है वो सैमसन एगोनिस्ट के लविंग एंड लॉयल फादर दिखाए जाते हैं। और तीसरा कैरेक्टर कौन होते हैं, डिलीला होते हैं। अगर हम डिलीला की बात करते हैं, ये सैमसन की वाइफ होती हैं, जो कि एक क्या है, फ़िलिस्तीन की हैं। ठीक है, फ़िलिस्तीन वुमेन है और ये धोखा दे देती हैं किसको, सैमसन को। और ये सैमसन के चुपके से क्या कर देती हैं, बाल काट देती हैं, यानी कि Samson by ordering a servant, एक नौकर को ऑर्डर करती हैं टू कट his hair, उसके बालों को काटने के लिए, वाइल he slept, जब सैमसन सो रहा होता है। अगर हम कोरस की बात करें, कोरस ऑफ डेनिटीज, जो कि सैमसन के दोस्त दिखाए जाते हैं। और एक कैरेक्टर और है इसमें, कौन है वो कैरेक्टर हमारा, हारफा। हारफा कौन होता है, एक जाइंट होता है, who comes to see Samson, जो सैमसन से मिलने के लिए आता है और अपने आप की उससे तुलना करता है। Because he here the, क्योंकि उसने सैमसन की शक्तियों के बारे में सुन रखा होता है, लेकिन अब सैमसन की इतनी बुरी दशा में देख करके, उसकी करंट पोजीशन को देख करके उसका मॉक उड़ाता है, यानी कि मजाक उड़ाता है। लेकिन इसके बावजूद भी सैमसन उसको युद्ध के लिए क्या करता है, चैलेंज करता है, चुनौती देता है। अगर हम इसके थीम की बात करें कि सैमसन एगोनिस्ट की थीम क्या है, तो इसकी थीम में विशेष ध्यान बनाए रखना है कि वायलेंस हो सकती है, रिलीजियन हो सकती है, women and blindness are the all themes discuss in the play. ये सभी इसकी थीम्स हो सकती हैं, लेकिन प्रोमिनेंट अगर प्रीडोमिनेंट थीम की मैं बात करूं तो क्या होगी, ब्लाइंडनेस होगी। ठीक है, इसके क्लॉसेज इसके बारे में हम सारी चीज़ें प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस भी कर चुका हूं, तो वहां से आप इनके सैमसन एगोनिस्ट के की नोट्स को देख सकते हो। लेकिन अब हम लोग डिस्कस करेंगे इसकी समरी को। ठीक है, कि समरी क्या है। अगर हम इस प्ले में देखते हैं तो यहाँ पर दो देश दिखाए जाते हैं, एक फ़िलिस्तीन दिखाए जाते हैं और दूसरा इजराइल दिखाया जाता है। जो डिलीला होती है, ये जो डिलीला होती है वो कहाँ की, फ़िलिस्तीन की होती है, और जो सैमसन होता है वो किस तरफ से होता है, इजराइल की तरफ से होता है। तो इन सब चीज़ों को भी ध्यान बनाए रखना। यहाँ पर पिक में आप देख पा रहे होंगे ये जो डिलीला है वो किस तरीके से सैमसन के बाल काटती हुई नज़र आती है। अच्छा, यहाँ पर सैमसन जो है वो डिलीला से शादी कर लेता है, जो कि उसके दुश्मन देश की क्या होती है, बेटी होती है। तो चलो अब हम लोग कहानी की शुरुआत करते हैं। कहानी की शुरुआत कुछ इस तरीके से होती है दोस्तों। सैमसन अगोनिस्ट का जो सोर्स माना जाता है वो बाइबल है। एक चीज़ ध्यान बनाए रखना, सोर्स क्या है दोस्तों, एक बाइबल है। और सैमसन एक इजरायली है। कौन है? एक इजरायली है। सैमसन ने अपनी स्थिति पर शोक व्यक्त किया है, ये देखते हुए कि वह व्यक्ति जो फिलिस्तीन से इजराइल को बचाने वाला है, अब वह व्यक्ति कौन है, वो सैमसन एगोनिस्ट है, जो फिलिस्तीन से इजराइल को बचाएगा। अब उनका दास बन गया है, लेकिन अब सैमसन को फिलिस्तीन ने क्या कर लिया, अपनी कैद में कर लिया, उसे अपना गुलाम बना लिया है। उसके ऊपर पूरे इजराइल की सुरक्षा की जिम्मेवारी थी, लेकिन इससे पहले सैमसन के ऊपर जो है पूरे इजराइल की क्या थी कि सुरक्षा की जिम्मेवारी थी, क्योंकि सैमसन ही इजराइल की सेना की तरफ से क्या करता था, युद्ध करता था और फिलिस्तीन की सेना को अकेले ही हरा देता था। अच्छा, इसका एक कारण और भी था। ये जो सैमसन था, <clears throat> Samson को भगवान ने सैमसन को पूरे इजराइल की सुरक्षा की जिम्मेवारी के लिए चुना था ताकि वह अपने लोगों की रक्षा कर सके तथा विरोधियों से बदला ले सके। एक रात क्या हुआ कि भगवान <clears throat> के देवता उसके पास आए और उसको वरदान दिया। वरदान क्या दिया दोस्तों, कि वह बहुत शक्तिशाली हो जाएगा, यह शक्ति उसके बालों में होगी। कहाँ होगी? उसके बालों में। ठीक है, ये शक्ति कहाँ होगी? उसके बालों में रहेगी। यदि उसके बाल कटेंगे तो उसकी शक्ति भी क्या हो जाएगी, उसी के साथ समाप्त हो जाएगी। अब सैमसन के अंदर इतनी शक्तियां आ गईं कि वह फिलिस्तीन की पूरी सेना को अकेले ही हरा देता था। जब फिलिस्तीन खुली लड़ाई में सैमसन का सामना नहीं कर सके तो उन्होंने धोखे का सहारा लिया। उन्होंने फिलिस्तीन की सबसे सुंदर लड़की, जिसका नाम क्या होता है, डिलीला होता है। क्या नाम होता है दोस्तों? डिलीला।
से सैमसन को फंसाने के लिए कहा जाता है। वह बहुत सुंदर थी, उसने सैमसन को बहला फुसला करके उससे शादी कर ली, उसे अपने प्रेम जाल में फंसा लिया। सैमसन उसका आसानी से शिकार हो गया, यानी कि उसके प्रेम जाल में बहुत आसानी से फंस गया। और तुम्हें पता ही है जो सुंदरता होती है वो किसी भी व्यक्ति को अपनी ओर आकर्षित करती है, अट्रैक्ट करती है। अपने लोगों के विरोध के बावजूद, जबकि इस बात का जो इजरायली थे उन्होंने बहुत ज़्यादा विरोध किया, यहाँ तक कि उसके जो पिता थे उन्होंने भी, मनुआ जिनका नाम था, उन्होंने भी इस बात का, इस शादी का विरोध किया कि ये दुश्मन देश की लड़की है, इसके साथ शादी मत करो। लेकिन सैमसन कहाँ मानने वाले थे, ये प्यार में पड़े हुए थे उसकी सुंदरता को देख करके। तो अपने लोगों के विरोध के बावजूद उसने डिलीला से शादी कर ली। डिलीला एक यंग लेडी थी। जल्द ही उसने सैमसन की शक्ति का रहस्य जान लिया। सैमसन की शक्ति का रहस्य क्या था? वो उसकी बालों में था, और अपने लोगों को बता दिया। यानी कि अब डिलीला फिलिस्तीन में जाती है और वहाँ पर क्या करती है, जो वहाँ के प्रशासक होते हैं, गवर्नर होते हैं, उनको जो है सैमसन के जो स्ट्रेंथ, पावर, शक्ति का जो राज होता है वो उन सबको उजागर कर देता है। क्योंकि डिलीला को अब पता चल चुका है सैमसन के बालों में ही क्या है, पावर है, शक्ति है। और सैमसन के साथ विश्वासघात, इस तरीके से ये जो डिलीला उसकी पत्नी होती है वो उसके साथ धोखा कर देती है, विश्वासघात कर देती है। एक दिन क्या होता है कि सैमसन सो रहा होता है तो डिलीला ने चुपके से उसके बाल काट दिए। यहाँ पर आप देख पा रहे होगे कि इस पिक में कि ये जो डिलीला है देखो बाल चुपके से बाल काटते हुए नजर आ रही है। इस प्रकार वह एक साधारण मानव हो गया। और जैसे सैमसन के बाल कटे तो उसकी पावर भी चली गई। जब पावर चली गई वो एक सिंपल मैन यानी कि एक कॉमन मैन बन गया। अपनी शक्ति गंवाने के बाद सैमसन जल्द ही शत्रुओं के द्वारा पकड़ लिया गया, उसे कैद कर लिया गया और फिर उसकी आंखों को फोड़ दिया गया। उसकी आंखों में गर्म रॉड यानी कि राड से उसकी आंखों को फोड़ दिया, उसको जेल में डाल दिया गया और उससे नीच कार्य करवाए जाते थे। वहाँ पर जेल में बहुत ही भद्दे किस्म के कार्यों को करवाया जाता था। दी कोरस सैमसन को देखते थे। दी कोरस कौन होते थे? ये सैमसन के फ्रेंड्स, दोस्त होते थे। वो उसको देखते थे और उसकी दशा को देख करके बड़ा दुखी होते थे। लेकिन सैमसन कहता है कि वह दुख वह जो है खुद ही जो उसकी ये दशा है, उसकी जो परिस्थिति है, उस परिस्थिति का, उसकी ये दशा का वो खुद ही कारण है। वो ये भी कहता है कि वह खुद उसकी ऐसी दशा का कारण है और कोई भी इसके पीछे नहीं है।
और ये भी कि उसने अपनी पत्नी डिलीला को अपने बालों की शक्ति का राज बता दिया, जिससे उसको धोखा मिला। और जब उसने अपनी पत्नी डिलीला को अपने बालों की शक्तियों का राज बताया तो उसकी पत्नी ने क्या किया कि उसने धोखे से सैमसन के बाल काट दिए। सैमसन के संबंधी और मित्र आदि उससे मिलने आते हैं और उसको खुश करने का प्रयास करते हैं। कहाँ? जेल में। सैमसन के पिता जो मनुआ हैं वो भी उससे मिलने जाते हैं और उसको सांत्वना देते हैं कि वह उसे जल्दी ही जेल से छुड़ा लेंगे। उसके पिता ने खुलासा किया कि फ़िलिस्तीन अपने भगवान ड्रैगन के सम्मान में एक बड़ा उत्सव मनाएंगे। तो ये जो सैमसन के पिता मनुआ होते हैं, हम यहाँ पर आपको दिखा रहे हैं उनकी तस्वीर। ये जो सैमसन के पिता मनुआ होते हैं वो जेल में इससे मिलने के लिए जाते हैं और उसके पिता इस बात का खुलासा करते हैं कि जो फ़िलिस्तीन है वो अपने प्रिय भगवान ड्रैगन के सम्मान में एक बड़ा उत्सव मनाएंगे। वहाँ सैमसन को भी लाया जाएगा और ये दिखाया जाएगा कि ड्रैगन ही सच में भगवान हैं। सैमसन अपने पिता से कहता है कि यदि <clears throat> आपने मुझे छुड़ा भी लिया तो भी मैं इज़राइल के लोगों के लिए अब किसी काम का नहीं हूँ। तो कौन कहता है? सैमसन कहता है। ये जो सैमसन है वो कहता है, किससे कहता है? अपने पिता से, कि अगर आपने मुझे छुड़ा भी लिया तो भी मैं इज़राइल वासियों के लिए किसी भी काम का नहीं हूँ, क्योंकि अब मैं अंधा हो चुका हूँ, मेरी आंखों को फोड़ दिया गया है। अब मैं क्या हो गया हूँ? पूरी तरीके से अंधा हो गया हूँ और मेरी अब आंखें नहीं हैं। उसके पिता अपने बेटे की ऐसी दशा देख नहीं पाते और वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद सैमसन की पत्नी डिलीला उसके पास माफ़ी मांगने और फिर से वैवाहिक जीवन व्यतीत करने की प्रार्थना लेकर आती है। सैमसन ने उस पर विश्वास करने से इनकार कर दिया कि अब मैं बताओ तुम पर किस तरीके से विश्वास करूं, तुम पहले ही मुझे धोखा दे चुकी हो। ये सोचकर कि ये जो महिला है वो बहुत ही विश्वासघाती महिला है। वह सैमसन को बताती है कि वह उससे बहुत प्यार करती थी और वह नहीं जानती थी कि फ़िलिस्तीन ने उसे नुकसान पहुंचाने की योजना बनाई थी। फिर वह उसे बताती है कि उसने सत्ता में फ़िलिस्तीन से प्रभावित होकर अपने देश और धर्म के लिए उसे धोखा दिया। कौन कहती है? उसकी पत्नी जिसका नाम डिलीला है। ये डिलीला कहती है कि हमने सिर्फ और सिर्फ अपने देश और धर्म के लिए ये सब किया है, देश और धर्म के लिए आपको धोखा दिया है। वह एक बार फिर से उससे क्षमा मांगती है और सरकार से उसे घर ले जाने के लिए कहने का वादा करती है। लेकिन सैमसन एक बार फिर से अपनी पत्नी डिलीला को मना कर देता है और इस तरीके से डिलीला वहाँ से निराश होकर के चली जाती है। इसके बाद एक हराफा हराफा नाम का, ये देखो यहाँ पर आप हराफा को देख पा रहे होंगे। हराफा नामक एक विशाल काय, बहुत ही जाइंट टाइप का होता है, वहाँ पर प्रकट होता है, आता है। वह सैमसन का मजाक उड़ाता है और कहता है कि जब तुम अच्छी स्थिति में थे तो उससे लड़ना चाहता था। वो ये कहना चाह रहा है कि जब तुम अच्छी स्थिति में थे तो मैं आपसे लड़ना चाहता था, लेकिन अब तो तुम्हारी हालत नाजुक है, बहुत बुरी परिस्थिति में हो। फिर भी सैमसन ने हराफा को आश्वासन दिया कि वह अब भी उसके खिलाफ लड़ाई जीत सकता है। अंधे और निहत्थे, मैं अंधा हूँ और मैं निहत्था भी हूँ, लेकिन फिर भी मैं तुम्हारे साथ युद्ध करने को तैयार हूँ। यानी कि उसको युद्ध के लिए चुनौती देता है और उनका युद्ध ये सिद्ध कर देगा कि सच्चा परमेश्वर किसका परमेश्वर है। हराफा के जाने तक सैमसन उसका मजाक उड़ाता है। इसके बाद एक अधिकारी आता है। इसके बाद क्या, वहाँ पर एक अधिकारी आता है और सैमसन से कहता है कि उसे ड्रैगन के सम्मान में सार्वजनिक समारोह में भाग लेना है। पहले तो सैमसन इसके लिए मना कर देता है, लेकिन फिर अचानक से सैमसन तैयार हो जाता है। सैमसन को ड्रैगन के मंदिर में लाया जाता है और बीचों बीच एक खंबे से बांध दिया जाता है। आप यहाँ इस तस्वीर में देख पा रहे होंगे, इन तस्वीरों में, कि सैमसन को बीचों बीच एक खंबे में बांध दिया गया है। कैद में रहने के दौरान उसके बाल, अब क्या हुआ, इतने दिनों से वो फिलिस्तीन की जेल में बंद था, तो जेल में रहने के दौरान अब उसके बाल भी उगाते हैं। जैसे ही उसके बाल उगते हैं तो उसके अंदर जो पावर होती है, जो स्ट्रेंथ होती है, वो दोबारा से आ जाती है और उसमें पहले जैसी शक्ति आ जाती है। सैमसन मंदिर के मुख्य खंभे को गिरा देता है और सैमसन अपनी ताकत से जो मुख्य खंभा होता है उसको क्या करता है, गिरा देता है। इसको पूरी तरीके से गिरा, और जैसे ही वो इस खंभे को गिराता है, जिसकी वजह से वहाँ उसके नीचे उस हाल में जितने भी फ़िलिस्तीन के लोग होते हैं वो सभी उसी के नीचे दब करके मर जाते हैं। मेरे कहने का मतलब ये है, जब वह मुख्य खंभे को गिरा देता है, जिसकी वजह से सभी फ़िलिस्तीन के लोग मंदिर के नीचे दब करके मर जाते हैं और सैमसन भी मर जाता है, क्योंकि सैमसन भी उसी मंदिर की छत के नीचे होता है, उसी हॉल के नीचे होता है। तब जो उसके पिता मनुआ और जो कोरस होते हैं, यानी कि जो मनुआ और उसके दोस्त जो कोरस होते हैं, वो क्या करते हैं, सैमसन की मौत पर शोक व्यक्त करते हैं, लेकिन उसकी वीरता और भगवान के प्रति उसकी जो प्रतिबद्धता होती है उसका जश्न भी मनाते हैं। तो इस तरीके से ये जो कहानी होती है सैमसन एगोनिस्ट की, वो समाप्त हो जाती है दोस्तों। तो आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत साथियों।